नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। इस बार की खबर पत्रकारों के लिए है। इस बार की खबर उन कोरोना योद्धाओं के लिए है जो कि सड़कों पर लोगों के लिए हर उस खबरों को संकलित कर रहे हैं और आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि आप घर के अंदर बंद हैं, क्योंकि आप अपनी सुरक्षा का ख्याल रख रहे हैं, क्योंकि आपको जानकारी ज़रूरी है और इस जानकारियों के लिए लोग, वैसे लोग जो सड़कों पे उतर करके हर एक सूचना आप तक पहुंचा रहे हैं, इनकी भी सुरक्षा की जिम्मेदारी को ध्यान में रखते हुए अब सरकार ने, खास करके बिहार सरकार ने उनसे अपील की है और वो अपील की गई है पीआईबी के ट्विटर के माध्यम से। मैं आपको वो ट्वीट दिखाऊंगा। दरअसल ये जो ट्वीट है, आप देख सकते हैं इस ट्वीट में किस तरीके से जर्नलिस्टों के लिए एक आदेश जारी किए गए हैं और इसमें एक पूरा लंबा सा फोटो डाला गया है। इस तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से पूरी तैयारी और किस तरीके से निवेदन किए गए हैं। इस निवेदन में साफ तौर पे कहा गया है कि कोरोना वायरस को हराना है, आप भी सहयोग करें। इस चौथे स्तंभ के रूप में जिस तरीके से मीडिया लगातार बनी हुई है और सरकार के सहयोग के साथ जुड़ी हुई आपकी सुरक्षा का विशेष ख्याल रख रही है और इसके तहत रिपोर्टिंग कर रहे हैं, तो कोरोना रिपोर्टिंग में जो भी लोग तैनात हैं, इस ड्यूटी के दौरान बरते जाने वाली सावधानियों को लेकर के इस बार बिहार सरकार की तरफ से बात की गई है। इस दौरान कहा गया है कि जो भी पत्रकार हैं, जो लोग भी सड़कों पे हैं, उनके लिए ये खास पहल की गई है, जिसमें बताया गया कि कम से कम पाँच फीट की दूरी से लोगों से बात करें। जो लोग भी सड़कों पे हैं उन, उनके लिए कहा गया है कि पाँच फीट की दूरी से आप लोगों से बात करें, बिना मास्क के किसी भी सूरत में लोगों के बीच ना जाएं। बाइक या कार से उतरने से पहले सैनिटाइजर से अपना, अपने कलाइयों के आगे और पीछे पूरी तरीके से अपने हाथ को सैनिटाइज करें। किसी भी सूरत में ठहरी हुई भीड़ के बीच में लाइव ना करें। चलते हुए कुछ सेकेंड्स के लिए लोगों का रिएक्शन लें और फिर आगे बढ़ते चलें। उस जगह से ना कुछ भी करें जहां आप लोग तमाशबीन बनकर खड़े हो जाएं। ऐसी लोकेशन जिसके भीड़ और नज़ारा सब कुछ दिखे, लेकिन लोग आपके ज़्यादा समय तक आपके करीब ना आए। इन बातों के साथ साथ आगे कहा गया है कि लाइव या वीडियो बनाने वक्त अपने वाहन से उतरने से पहले ईयरपीस, बूम आईडी और मोबाइल को भी पूरी तरीके से सैनिटाइज करें। लोगों का अगर इंटरव्यू कर रहे हैं तो उसके तुरंत बाद मोबाइल, ईयरपीस और हाथों को एक बार फिर से सैनिटाइज करके ही वाहन में बैठें। गाड़ी में चाबी, steering, seat belt, hand brake इत्यादि का डिटोल या सेविंग से किसी भी स्थिति में कोई भी लिक्विड भी हो सकता है, उसको सैनिटाइज करने के लिए जो भी लिक्विड हो, अगर आपके पास जो भी मौजूद हो, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ ब्रांडेड सैनिटाइज़र अभी आप इस्तेमाल करें, कोई भी लिक्विड आपके पास अगर मौजूद हो, डिटॉल, सेवलॉन या फिर कुछ भी, तो उससे आप पहले उन चीज़ों को पूरी तरीके से साफ करें।
हालांकि इसमें एक बात बताई गई है कि और इसके अलावा ये सैनिटाइज करने के अलावा ये भी कहा गया है कि कोई भी गीली वस्त्र से इस तरीके की चीज़ों का, इस तरीके की चीज़ों को सैनिटाइज ना करें। और आगे कहा गया है कि जो भी आप कपड़े पहन रहे हैं उसको अगले दिन इस्तेमाल ना करें, उसे तुरंत धोने के लिए छोड़ दें। और खास करके ये भी कहा गया है कि जो कपड़े आप पहन करके रिपोर्टिंग कर रहे हैं उस कपड़ों को आप खुद से धोएं, परिवार के किसी दूसरे सदस्य को ना धोने दें। संभव हो अगर आपके पास मशीन हो तो आप उन कपड़ों को स्वयं ही मशीन में डाल दें और फिर आप उसको धुल सकते हैं, किसी और को उस कपड़े के करीब भी ना आने दें। अगर आप कहीं से बाहर से लाइव करके आएँ या ऑफिस से काम कर, काम खत्म करके जब आप, जब भी आप घर पे आएँ तो भी ध्यान रखना है कि घर के किसी भी सदस्य और ख़ास करके बच्चों को हाथ ना लगाएं। बहुत सारे ऐसे लोगों की आदत होती है घर से जाने के बाद बच्चे उनके पास आते हैं, तो इस बीच जिस तरीके से सावधानियां बरती जा रही हैं उसमें इस बात का आप विशेष ख्याल रखें। जूते चप्पल अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उसको कोशिश करें कि घर से बाहर ही रखें। हाथ मुंह धोने का आपका इंत-, जो इंतजाम है, परिवार के जो लोग हैं वो बाहर करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। कोरोना की रिपोर्टिंग करते वक्त सुरक्षा पहले ज़रूरी है और सरकार का कहना है कि कोरोना की रिपोर्टिंग तो ज़रूरी है ही, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी सुरक्षा का ख्याल रखें। लोगों से हर एक वीडियो में आप अपील करें कि आप सुरक्षित हो, आपके सुरक्षित होने की ज़रूरत है, क्योंकि आप सुरक्षित होंगे तो ही समाज सुरक्षित होगा। लोगों को जितना हो सके पत्रकार बंधु जो हैं वो लोग लोगों को जागरूक करें। इस बीमारी में जिस तरीके से ये महामारी पूरी स्थिति को बिगाड़ रही है उसमें लोगों को जागरूक करने के लिए आप अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करें। लोगों को अवेयर तो कर ही रहे हैं, लेकिन हर एक वीडियो में, हर एक लाइव में, हर एक रिपोर्टिंग में आप लोगों को जानकारी दें कि सुरक्षा ही इस बीमारी का बचाव है और सुरक्षित रहें, लेकिन उसके साथ-साथ आप अपनी सुरक्षा का भी ख्याल रखें। तो आपसे भी बार-बार अपील है, NEWSONE11 भी आपसे हमेशा अपील करता है कि हर एक खबरों को हम आप तक पहुंचाएंगे, हर एक जानकारियों को हम आप तक पहुंचाएंगे। तो इस खबर को अगर आप देख रहे हैं तो ये खबर मीडिया बंधुओं के साथ-साथ आपको भी ये बताने के लिए काफ़ी है, क्योंकि जो लोग सड़कों पे हैं वो अपनी सुरक्षा का पूरा ख्याल रखते हुए सड़क पे हैं, आप घर में हैं तो सुरक्षित रहें। जो लोग घर से बाहर किसी आवश्यक काम के लिए जाते हैं वो अपनी सुरक्षा का ख्याल रखते हुए बाहर निकलें, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ये ध्यान रखें कि जो काम जरूरी ना हो उसके लिए आप सड़कों पर ना निकलें, क्योंकि अब प्रशासन भी सतर्क हो चुकी है और अब सख्ती के साथ पेश आ रही है, क्योंकि ये सुरक्षा के लिए है और आपकी सुरक्षा के लिए। फिलहाल इतना ही, बने रहे NEWSONE11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।